गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सबको मेरे हिंदी कक्षा में स्वागत है। मैं professor P M Tambat, M A M E D. आपके बीकॉम थर्ड सेम में आने वाले पाठ्यक्रम के अनुसार बिना दीवारों के घर एक ही नाटक है। इसके लेखक हैं मनु भंडारी जी। तो आप लोगों ने पहले के वीडियो में मनु भंडारी जी का परिचय भी देखा है, साथ ही बिना दीवारों के घर की कथा वस्तु भी थोड़ी बहुत जानकारी पहले वीडियो में जान चुके हैं। तो इसके आज विस्तार के रूप में हम अध्ययन करेंगे। तो पहले से ही इसके पात्र सूची इस प्रकार है। अजीत, शोभा, मीना, जयंत, जीजी, बंसी, नौकर, डॉक्टर, साथ ही सेठ संपतलाल शुक्ला, उसकी पत्नी श्रीमती शुक्ला, चावला, उसकी पत्नी श्रीमती चावला, चौधरी, इसकी पत्नी श्रीमती चौधरी है। ये बिना दीवार के घर नाटक के प्रमुख पात्र में हैं। तो इसके साथ इस बिना दीवारों के घर में तीन अंक आते हैं। पहला है, यानी प्रथम अंक में पहला दृश्य के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। पहला दृश्य है, पर्दा उठता है, अजीत का ड्राइंग रूम अस्त व्यस्त सा, सवेरे के आठ बज चुके हैं। भीतर से तानपुरे पर आलाप लेता हुआ नारी स्वर सुनाई देती है। अजीत कुछ गुनगुनाता हुआ प्रवेश करता है। चेहरे पर हजामत का साबुन लगा है, हाथ में खाली रेजर, इधर उधर कुछ ढूंढता है, फिर खिजलाए से स्वर में अपनी पत्नी को पुकारता है। यानी अजीत किस तरह अपनी पत्नी को पुकारता है, इन नाटक के जरिए यानी संभाषण के रूप में हम देखेंगे। यानी अजीत अपनी पत्नी शोभा से इस तरह पुकारता है, शोभा। भीतर से गाने का स्वर पहले के जैसे पूर्वित आता रहता है। आवाज़ को सप्तम स्वर ले जाकर यानी उसके जैसे ही क्या करता है, यानी गाने के स्वर में ही अजीत ने श्रीमती शोभा देवी जी कहकर भीतर पुकारता है। भीतर से गाने का स्वर बंद हो जाता है और उसी आवाज़ को सुनकर शोभा अपने पति की आवाज़ सुनकर उसके पास आती है। शोभा बात करती है, क्या है, क्यों घर सिर पर उठा रखा है?
अजीत, मैं पूछता हूँ इस घर में कोई चीज़ ठीक जगह पर रहती है या नहीं? शोभा, क्या चाहिए आपको? अजीत, एक घंटा हो गया, कहीं ब्लेड का पता नहीं, और तुम हो कि वहाँ बैठकर आलाप रही हो, यानी गाना गा रही है। शोभा कहती है, ओहो, तो अब आपकी चीज़ें ठिकाने पर रखने का काम भी मेरा है। दराज से ब्लेड निकाल कर देती है। अजीत, अरे मेरी चीज़ तुम्हारी चीज़ क्या होती है? सारी चीज़ें घर की हैं और घर की हर चीज़ ठिकाने पर है या नहीं, यह देखना औरतों का काम है। बोलो है या नहीं, बोलो बोलो, यानी अपनी पत्नी से बात करता है। और उसके उत्तर में शोभा कहती है, अच्छा मान लिया है, अब जरा यह भी बता दीजिए कि घर के आदमी का क्या काम है? घर की हर चीज़ों को इधर उधर फेंकते फिरना और फिर दुनिया भर का शोर मचाना क्यों? इसके जवाब में अजित कहता है, हाँ हाँ, हंसता है शोभा। शोभा, समझ समझते तुम सब हो, अरे बीवी अपने बड़े समझदार है। भीतर से आवाज़ आती है, मम्मी मम्मी हमारे मोजे कहाँ रखे हैं? यानी अपनी बेटी भी अपनी मम्मी से यानी शोभा से पुकारती है, उसे मोजे नहीं मिल रहे तो मोजे कहाँ रखें, ये अपनी पत, अपनी माँ से मम्मी मम्मी करके बुला रही है। तो शोभा अजीत को देखता है, यानी पति पत्नी को इस आवाज़ के ज़रिए देखने लगता है। शोभा, लो अब बिटिया के मोजे नहीं मिल रहे। अजीत, उसे समझाओ भाई कि अपनी चीज़ संभाल कर रखा करे, यह शिक्षा तो तुमको देनी ही चाहिए उसे कम से कम। यानी अजित कहता है शोभा से, यानी उसकी चीज़ें अपनी चीज़ें संभाल कर रखे, इसकी शिक्षा भी तुम्हें ही देना है माँ होकर, कहकर अजीत अपनी पत्नी शोभा से कहता है। शोभा जाते जाते यानी बच्चे की ओर जाते जाते कहती है, अच्छा जी तो आप यह कह रहे हैं लापरवाही से चीज़ें रखने में वह आप, आपकी बिटिया नहीं गुरु है, गुरु। यानी पति को शोभा कहते हुए बेटी के तरफ जा रही है। अजित जल्दी जल्दी हजामत समाप्त करता है, नहाने के लिए भीतर जाने लगता है। तब उसके पास शोभा प्रवेश करती है। अजित हजामत का सामान उठाते हुए यानी खुद हजामत बनाकर ख़त्म करता है और अपने सामान खुद उठाकर कहता है, मैं अपना सामान अपने आप साफ करने ले जा रहा हूँ।
पत्नी को कहता है और पति पत्नी उसे कहती है शोभा, बड़ी मेहरबानी आपकी। अजीत, तुम जरा कमरा ठीक कर दो, हो सकता है मिस्टर अग्रवाल को मुझे अपने साथ ही लाना पड़े। वैसे मैं लाऊंगा नहीं फिर भी, ये कहकर उन्हें नहाने के लिए अजीत चला जाता है। शोभा कमरा ठीक करते हुए, चाहती हूँ सवेरे कम से कम घंटा आधा घंटा रियाज के लिए ही निकाल लूँ, सो वो भी नहीं होता। पता नहीं यहाँ किसी से भी तो अपना काम नहीं होता। घर का काम देखो, कॉलेज का काम देखो, ऊपर से नौकर और चला गया। यानी अजीत अग्रवाल को बुलाने के लिए यानी बुला लाता हूँ कहकर कमरा ठीक करने के लिए कहता है, तो वो चला जाता है। चला जाने के बाद ये अपने आप कमरा ठीक करते हुए इन बातों को कहती है। अजीत प्रवेश करता है, बिना बटनों के कफ लटक रहे हैं, सामने के बटन भी खुले, यानी शर्ट डाला है तो दोनों हाथों के बटन भी नहीं है और सामने के बटन भी खुले हुए। शोभा को बुलाता है। अजीत, अरे शोभा, कमीज में बटन भी लगाकर नहीं रखे, देखना जरा जल्दी से। शोभा बटन लगाते हुए, हद है, यानी कि आप अपने बटन भी नहीं लगा सकते। अजीत, अब तुम चाहे कुछ भी कर लो, पर इस सब के लिए जिम्मेदार तुम ही हो, समझी। यानी चाहे कुछ भी कर लो, घर संभालना तुम्हारा ही काम है। ये कहकर शोभा से अजीत कहता है। शोभा, हाँ सो तो हूँ ही, दुनिया के किसी भी कोने में कोई खराब काम हो, जिम्मेदार तो शोभा ही रहेगी। घर का काम ठीक समय पर नहीं होता, मैं जिम्मेदार। तुम अपना काम नहीं करते, मैं जिम्मेदार। अप्पी काम नहीं करती, मैं जिम्मेदार। नौकर चला गया, मैं जिम्मेदार। नया नौकर नहीं मिल रहा है, मैं जिम्मेदार। नल का पानी चला जाता है, मैं जिम्मेदार। अजीत, अरे बस बस, मैं तो अपनी बात कह रहा हूँ। जानती हो मैं अपने होस्ट हॉस्टल में व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध था। अपना ही नहीं अपने सब दोस्तों का काम भी किया करता था। और ये जो जयंत साहब हैं ना, जिनका उदाहरण तुम बात बात पे देती हो, इनको कायदे से रहना मैंने ही सिखाया है। आज अंग्रेजी कंपनी में जाकर ये शेखी चाहे कितनी बंगेरू, गुरु तो इनका मैं ही हूँ।
पर तुम आकर मुझे एकदम बेकार कर दिया। तीन साल पहले तक पहले तक वह खातिर होती थी हमारी कि अजीत साहब चौपट। तुम्ही ने बिगड़ा बिगाड़ा और तुम ही नाराज़ होती हो। गाने के स्वर में शोभा जी शोभा जी ने निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। यानी शोभा जिम्मेदार मैं हूँ, जिम्मेदार मैं हूँ, काम खराब करते सब मेरा ही नाम आता है कहकर कुछ बातें सुनाने लगती है। तो अजीत बीच में ही क्या करता है, बस बस मैं तो हॉस्टल में पहले व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध था, जयंत को भी कायदे से रहने के लिए प्रसिद्ध था, लेकिन आज जो अंग्रेजी कंपनी में जाकर जो बढ़ावा बड़प्पन दिखाता है, लेकिन इसका गुरु मैं ही हूँ। पहले से तुमने आकर मुझे बिगाड़ा है, लेकिन मैं भी एक काम की चीज़ हूँ कहकर अजीत शोभा से कहता है। शोभा मुस्कुराते हुए, पता नहीं किस ज़माने के ज़माने में तुम काम के थे, मैं तो आई हूँ तब से ऐसा ही बेकार देख रही हूँ। कुछ ठहर कर, यह सच है कि अब मैं तुम्हारी उतनी देखभाल नहीं कर सकती। पहले तुम्हारे और घर के सिवाय और कोई काम नहीं था, सो सारा दिन उसी में लगी रहती थी। अब उतना काम कॉलेज के साथ संभव नहीं होता। नौकरों का हाल तो तुम देख ही रहे हो। यानी पहले कॉलेज नहीं जाती थी तो घर संभालना, तुम्हें तुम्हारी खातिरदार करना, ये तो चला रहता था, लेकिन कॉलेज जाने के बाद ये सब नहीं हो रहा है कहकर शोभा अपनी पति से कहती है। अजीत, तो मैं क्या करूं, मुझसे भी अब यह सब काम नहीं होता। शोभा, जरा सा ध्यान देने की बात है। जब मैं पढ़ती थी तब तो तुम काफ़ी काम किया करते थे, अप्पी को भी संभाल लिया करते थे, कितना हाथ बटाते थे मेरा, आखिर अभी ही क्या हो गया है। अजीत, तब की बात और थी, मैं तो चाहता हूँ वे दिन फिर लौट आए। आजकल आधी जान तो यह कमबख्त ऑफिस ही निकाल लेता है। तनख्वाह अच्छी भले ही देते हो, पर तेल भी पूरा निकाल लेते हैं। नौकरी तो किसी अंग्रेजी कंपनी में मिले तब है मज़ा। साला जयंत ऐसा करता है। अच्छा अभी तो चला, यानी शर्ट डालकर वो जाने के लिए तैयार होता है। शोभा कमरा ठीक करके भीतर जाती है, पर दूसरे ही क्षण घंटी बजती है तो आकर दरवाज़ा खोलती है तो मीना का वहाँ पर प्रवेश होती है।
शोभा अपार आश्चर्य से, अरे मीना, सुना तो था कि तुम कलकत्ता आई हो, पर बस देख रहे थे कि हमें याद करती हो या नहीं। मीना, देखो मैंने तो फिर भी याद कर ही लिया, तुम लोगों तो शायद कभी भूल कर भी याद नहीं करते हो करते क्यों? शोभा, नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है मीना, कितनी बार तुम्हारी चर्चा चलती है, पर अब तुम्हारा कोई निश्चित पता हो तब तो तुम्हारे साथ संपर्क भी रखा जाए। परसों जयंत ही ने तुम्हारे यहाँ आने की खबर दी थी, याद तो वे भी अक्सर करते हैं तुम्हें। अर्थ भरी निगाहों से देखती है, यानी शोभा मीना को देखती है इस इन बातों को कहते हुए। मीना, पहले की तरह जयंत अभी यहाँ आते हैं, कैसे हैं वे? शोभा, हाँ आते ही हैं, आज तो उनके अभी आने की बात है, यानी अभी आज भी आने वाले हैं, आ जाए तो खुद ही देख लेना। मीना, अजीत क्या ऑफिस चले गए? शोभा, नहीं, किसी से मिलने गए हैं, दस तक लौट आएंगे, तब तक तो तुम बैठेगी, यानी किसी से मिलने गए हैं, दस बजे तक लौट आएंगे, तब तक तुम बैठेगी, यानी सवाल करती है। मीना, नहीं आज नहीं, अभी तो मैं तुम्हें गाने की निमंत्रण देने आई हूँ। सुना तुमने हमारे कार्यक्रम में गाने से इनकार कर दिया, इसलिए खुद बुलाने आना पड़ा। शोभा, चलो इसी बहाने आई तो सही। एक क्षण ठहर कर, यानी कुछ बातें न करके ऐसे रुकती है। क्या बताऊं मीना, गाने को इसलिए मना कर दिया था कि आजकल रियाज तो कर नहीं पाती ज़रा। अब इन चीज़ों में आप एक बार ढील डाल दे तो फिर कुछ नहीं होता। मीना, वाह, मैं तो रेडियो पर अक्सर ही तुम्हारी गाने सुनती हूँ। देखो गाना तुमको गाना है, मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगी। रेडियो पर जब गा सकती हो तो हमारे कार्यक्रम में क्यों नहीं गा सकती? इतना ये क्या है, बिना दीवारों के घर के मीना, अजीत, जयंत और कई पात्र के बारे में हम जाना है। तो इसके आगे जो बचा हुआ अगले कक्षा में देखेंगे। धन्यवाद।